केंद्र सरकार का EPS pension पर बड़ा फैसला जारी। मिनिमम pension में बढ़ोतरी को लेकर फाइनल तारीख जारी। पैंसठ लाख pension धारकों को मिलेगा बड़ा तोहफा। pension को लेकर दो नए नियम जारी हो गए हैं, जिसका सीधा असर pension पर होगा। अभी अभी का नया फैसला आया है, देखिए वीडियो में पूरी रिपोर्ट।
eps 95 pension धारकों की pension से जुड़ी बहुत ही बड़ी खबर मिली है। तो क्या सुप्रीम कोर्ट का आदेश जारी हुआ है? EPS 95 pension बढ़ने पर सुप्रीम कोर्ट का आया एक नया आदेश और EPS 95 pension धारक उन सभी की pension में होने जा रही है बढ़ोतरी, फाइनली तारीख जारी हो चुकी है। तो क्या सुप्रीम कोर्ट का फैसला होने वाला है? क्या सुप्रीम कोर्ट ने आधिकारिक घोषणा की है? और अब आपकी मिनिमम pension जो एक हज़ार रुपये की मिलती है उसमें कितनी फाइनली बढ़ोतरी होगी और pension धारक की उनके खाते में कब pension डाली जाएगी? अगर आप एक ईपीएस pension धारक है, pension की बढ़ोतरी को लेकर आप भी इंतजार कर रहे हैं कि सरकार आखिरी फैसला कब करेगी और सुप्रीम कोर्ट फैसला कब सुनाएगा pension को लेकर, तो यह जानकारी आपके लिए बहुत इंपॉर्टेंट जानकारी होने वाली है। मीडिया रिपोर्ट के अनुसार बड़ी अपडेट मिली है। इस अपडेट की पूरी सच्चाई जानेंगे कि आखिर सुप्रीम कोर्ट ने क्या आदेश जारी किया है या फिर नहीं, और pension की बढ़ोतरी लेकर कौन सी तारीख तय हुई है या फिर नहीं, तो इसके बारे में संपूर्ण डिटेल से वीडियो में विस्तार से जानकारी जानेंगे। साथ ही ओपीएस को लेकर भी आज दिन भर की जो केंद्रीय कर्मचारी उनके लिए ताजा छोटी बड़ी अपडेट है उनको भी जानेंगे। तो आप इस वीडियो को आखिर तक पूरा ध्यान से देखते रहेगा। और अगर आप इसी चैनल पर नए हैं और चैनल को अभी तक आपने सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा, बेल आइकन को भी ऑल पर प्रेस कर देना है ताकि आपकी ईपीएस ओपीएस से जुड़ी रोजाना ताजा अपडेट आपको सबसे पहले देखने को मिलेगी। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। तो इस तरह की मीडिया रिपोर्ट के अनुसार अपडेट मिली है कि pension की बढ़ोतरी को लेकर जो कमांडर अशोक रावत के द्वारा काफी लंबे समय से उनका संघर्ष चल रहा है कि सरकार मिनिमम pension की जो एक हजार रुपए की राशि है उसमें बढ़ोतरी करे। जो पेंशनर्स की चार सूत्रीय मांगे उनको लेकर कमांडर अशोक रावत के द्वारा काफी लंबे समय से इनके संघर्ष को जारी रखा गया है। तो फिलहाल आपकी pension से जुड़ी इस तरह की अपडेट मीडिया रिपोर्ट के अनुसार मिली है, लेकिन अब यह भी जाने कि इस अपडेट की आधिकारिक कितनी सच्चाई होने वाली है, क्या सरकार ने ऐसा ऐलान किया है या फिर नहीं। तो आपको बता दिया जाए कि जो pension से जुड़ी मीडिया रिपोर्ट के अनुसार खबर मिली है, यहाँ पर आपकी pension से जुड़ी तीन यानी कि अपडेट बताई जा रही है। अशोक रावत की जो मेहनत लाई रंग और pension पर लगी मोहर, तीन मांगे आपकी स्वीकार बताई जा रही है, लेकिन स्वीकार करने को लेकर कोई आदेश अभी तक सरकार से आधिकारिक जारी नहीं हुआ। यह मीडिया रिपोर्ट के अनुसार अपडेट मिली है। और pension मिलेगी आपको सात हजार पाँच सौ रुपये, जो कि मिनिमम आप सभी पेंशनर्स की यही मांग थी कि सरकार pension में बढ़ोतरी करे। साथ में फ्री में मेडिकल की सुविधा को लेकर भी पेंशनर्स की मांग थी कि सरकार साथ में फ्री में मेडिकल सुविधा दे पेंशनर्स और उसके यानी कि पति और पत्नी दोनों को यानी कि पेंशनर्स को फायदा मिले। तो वैसे में आपकी जो मेडिकल सुविधा है उसको लेकर भी बड़ा अपडेट मिला है। और वेतन लिमिट है जो कि पंद्रह हजार रुपये खत्म करने को लेकर मामला सुप्रीम कोर्ट में लंबित है। तो फिलहाल वेतन लिमिट में बढ़ोतरी को लेकर जानकारी बताई जा रही है, लेकिन फिलहाल ऐसी कोई घोषणा इन तीनों अपडेटों को लेकर नहीं हुई है कि आपकी pension सात हजार पाँच सौ रुपये होगी या फिर मेडिकल की सुविधा मिलेगी या फिर वेतन लिमिट आपका पंद्रह हजार रुपये से बढ़कर के इक्कीस हजार रुपये होने वाला है। तो फाइनली तारीख की बात करें तो तारीख कोई भी सुप्रीम कोर्ट ने जारी नहीं किया है। सुप्रीम कोर्ट से ऐसा कोई फिलहाल आधिकारिक फैसला जारी नहीं हुआ है कि आखिर आपकी जो pension है वो सात हजार पाँच सौ रुपये लागू की जाएगी या फिर पंद्रह हजार रुपये का लिमिट पूरी तरह से खत्म किया जाएगा या फिर इस महीने की इस तारीख को आपके खाते में जमा होने वाला है आखिरी पेंशन। तो फ़िलहाल ऐसी कोई घोषणा और कंफर्म नहीं किया गया। वर्तमान में अगर देखा जाए तो ये पेंशन से जुड़ा मामला लंबित है, क्योंकि आचार संहिता वर्तमान में अब लागू है, जिसके कारण सरकार क्या नया फैसला कर सकती है। तो अगर देखा जाए तो ऐसा कोई भी घोषणा अभी तक सरकार से नहीं हुई है। तो अगर बात करें पेंशन में बढ़ोतरी होगी या फिर नहीं, तो उसको लेकर सरकार के द्वारा ही तय किया जाएगा। तो फ़िलहाल आज दिन में अगर अपडेट देखा जाए तो फ़िलहाल कोई भी आपकी पेंशन जुड़ी इस तरह की अपडेट पेंशन की बढ़ोतरी को लेकर नहीं मिली है। अगली बड़ी अपडेट आ रही है आप सभी पेंशनर्स के लिए ओपीएस से जुड़ी कि सरकार आखिर ओपीएस को लेकर क्या यानी कि पेंशनर्स है उनके लिए ऐलान करने वाली है। तो 11 लाख जवान है, अर्धसैनिक बल है, उनके लिए बहुत बड़ा ओपीएस को लेकर ऐलान हुआ है। उनको जानेंगे वीडियो में विस्तार से। तो अब वीडियो आप आखिर तक ध्यान से देखते रहिएगा अगर आप भी केंद्रीय कर्मचारी हैं तो। अगर बात करें ओपीएस की तो ओपीएस के अंदर सीएपीएफ के 11 लाख जवानों को मिलेगी अब पुरानी पेंशन। इन जवानों को लेकर यानी कि सरकार ने किया बड़ा ऐलान, इन्हें मिलेगी अब पुरानी पेंशन, बाकी को करना होगा इंतज़ार। यानी कि बाकी है उन सभी को ओपीएस को लेकर इंतज़ार करना पड़ेगा। 11 लाख जवान है उनको मिलेगा पुरानी पेंशन। तो पुरानी पेंशन को लेकर बहुत बड़ा अपडेट मिला है। केंद्रीय अर्धसैनिक बलों के ऐसे कार्मिक जिन्होंने ज्वाइनिंग के बाद राष्ट्रीय पेंशन प्रणाली एनपीएस में शामिल कर दिया गया है, वे अब दोबारा से पुरानी पेंशन योजना का लाभ भी ले सकेंगे। केंद्रीय गृह मंत्री की ओर से इस बाबत आदेश भी जारी हो चुके हैं। तो आपको बता दिया जाए कि पुरानी पेंशन की बहाली का इंतज़ार कर रहे केंद्रीय अर्धसैनिक बल सीएपीएफ के 11 लाख जवान और अफसर है, उनके लिए बहुत बड़ा अपडेट सामने आया है। इन बलों के कुछ जवान और अधिकारियों को एनपीएस से बाहर निकालकर उन्हें ओपीएस में शामिल किया जाएगा। केंद्र सरकार भी इसके लिए राजी है। दूसरा मामला यह कि बाकी बचे जवानों का है, इसमें 10 लाख से अधिक जवान व अधिकारी शामिल हैं। दिल्ली उच्च न्यायालय ने पिछले साल 11 जनवरी को दिए गए एक अपने आम फैसले में केंद्रीय अर्धसैनिक बल सीएपीएफ के जो जवान है उनको भारत संघ के सशस्त्र बल माना था। अदालत ने इन बलों में लागू जो एनपीएस को स्ट्राइक डाउन करके ओपीएस को लागू करने की बात कही थी। इस फैसले पर केंद्र सरकार ने सुप्रीम कोर्ट में स्टे ले लिया था और स्टे यानी कि लिया था। उसके बाद अब इस मामले की सुनवाई अगस्त में होगी। सर्वोच्च अदालत ने कहा कि 5 अगस्त से जो सप्ताह शुरू हो रहा है उसमें केस को लिस्ट करें। याचिकाकर्ता विशेष अनुमति याचिका एसएलपी में संशोधन भी कर सकते हैं, तो कोई नया दस्तावेज़ भी जोड़ सकते हैं। सर्वोच्च अदालत में याचिकाकर्ताओं की तरफ़ से जवाब फाइनली किया जाएगा। तो एनपीएस को स्ट्राइक डाउन करने की बात कही गई है। तो यहाँ पर बता दें कि केंद्रीय बलों के जवानों ने गत वर्ष दिल्ली में हाईकोर्ट से अपने हक की लड़ाई जीती थी। केंद्रीय अर्धसैनिक बलों को भारत संघ के सशस्त्र बल मानते हुए अदालत ने इनमें लागू एनपीएस को स्ट्राइक डाउन करने की बात कही थी। हाईकोर्ट ने अपने फैसले में कहा था कि चाहे कोई आज इन बलों में भर्ती हुआ हो या फिर पहले भर्ती हुआ हो या फिर आने वाले समय में भर्ती होगा, तो सभी जवान और अधिकारी पुरानी पेंशन स्कीम के दायरे में आएँगे। केंद्र सरकार ने हाईकोर्ट के फैसले को लागू नहीं किया तो केंद्र सरकार को सुप्रीम कोर्ट में फरवरी 2024 तक स्थगन आदेश मिल गया है। तो अब सर्वोच्च अदालत ने जो एसएलपी नंबर और डायरी नंबर में कहा है कि 5 अगस्त 2024 से जो सप्ताह शुरू हो रहा है उसमें इस केस को लिस्ट करे। सर्वोच्च अदालत ने एसएलपी में संशोधन करने की भी इजाज़त दे दी है। तो केवल इन्हीं लोगों को ही पुरानी पेंशन का फ़ायदा मिलेगा। तो केंद्रीय अर्धसैनिक बलों के ऐसे कर्मिक जिन्होंने ज्वाइनिंग के बाद राष्ट्रीय पेंशन प्रणाली एनपीएस में शामिल कर दिया गया था, वे अब दोबारा से ओपीएस का लाभ भी ले सकेंगे।
केंद्रीय गृह मंत्री की ओर से इस बाबत आदेश भी जारी हो चुके हैं। हालाँकि इस केस में भी सर्वोच्च अदालत तक पहुँचा है यह केस और खास बात यह है कि इसमें केंद्र सरकार भी कुछ शर्तें पूरी करने वाले कर्मियों को ओपीएस में शामिल करने के लिए राजी हो गई है। इस संबंध में डीओपीटी ने 3 मार्च 2023 को एक कार्यालय ज्ञापन भी जारी किया था। उसमें कहा गया था कि ऐसे कर्मी जिनकी भर्ती प्रक्रिया 2003 में शुरू हुई थी या उसका विज्ञापन आया था, लेकिन उनकी ज्वाइनिंग 2004 या उसके बाद हुई थी। केंद्र सरकार के आदेशों में कहा गया है कि ऐसे अधिकारी या कार्मिक जो कि कर्मी कर्मचारी है जो राष्ट्रीय pension प्रणाली को अधिसूचित किए जाने की तारीख यानी कि 22 दिसंबर 2003 से पहले विज्ञप्ति या अधिसूचित किए गए पदों के तहत केंद्र सरकार की सेवा में शामिल हुए हैं। अब ऐसे यानी कि जो कर्मचारी है वो सभी कर्मचारी या अधिकारी केंद्रीय सिविल सेवा pension नियम उन्नीस सौ बहत्तर के तहत दो हज़ार इक्कीस के तहत जो आपका नियम थे उसकी पुरानी pension योजना में शामिल होने के ये कर्मचारी जो कि योग्य है। केंद्र सरकार ने दिया था एक विकल्प, तो सीएपीएफ के अलावा दिल्ली पुलिस और केंद्र सरकार के दूसरे कर्मचारियों को भी 31 अगस्त तक एक विकल्प देने के लिए कहा गया है। सरकार ने कहा कि कोई भी योग्य कर्मचारी इस विकल्प से दूर न रहे। संबंधित विभागों द्वारा सभी योग्य कार्मिक तक यह सूचना पहुंचाने का हर संभव प्रयास किया गया है। इसके लिए वायरलेस पर सूचना और रोल कॉल के दौरान कर्मियों को जो कर्मचारी है उनको यह जानकारी दी गई है कि एक बार का ही आपको विकल्प मिलेगा, यानी कि ये एक बार आपको विकल्प मिलेगा, जल्दी से आपको अपने इच्छा के अनुसार यानी कि विकल्प चुनना होगा। गत वर्ष अगर बात करें तो पिछले साल 31 अक्टूबर तक सभी विभागों में इस प्रक्रिया को पूरा करने के लिए कहा गया और सरकार ने कहा कि अगर कोई योग्य कर्मचारी उक्त अवधि तक पुरानी pension योजना का विकल्प नहीं चुनता है तो इसका मतलब यह निकाला जाएगा कि वह कर्मी राष्ट्रीय pension प्रणाली में रहने का इच्छुक है, तो उसे एनपीएस के तहत ही लाभ प्रदान किया जाएँगे। तो कोई भी योग्य कर्मचारी वो अब इन दोनों योजनाओं में से अपने इच्छा अनुसार एक विकल्प चुन सकता है, वो अंतिम विकल्प उनका माना जाएगा। उसके बाद विकल्प में दोबारा बदलाव की कोई अनुमति नहीं होगी। सुप्रीम कोर्ट ने डिसमिस कर दी थी एसएलपी, तो केंद्र सरकार द्वारा जो उक्त निर्णय लेने से पहले ही ये केस अदालत में चला गया था। इस मामले में केंद्र में भी केंद्र सरकार ने अनेक एसएलपी फाइलें की थी, तो लेकिन सर्वोच्च न्यायालय ने गत माह ही उन्हें डिसमिस कर दिया है। तेईस एसएलपी ऐसी थी जिन्होंने डायरी नंबर भी अलॉट हुआ था, उन्हें भी डिसमिस कर दिया है। तो वैसे में अब दिसंबर 2003 से पहले जितने भी कर्मचारियों की भर्ती प्रक्रिया शुरू हुई थी, लेकिन उन्हें ज्वाइनिंग 2004 में या उसके बाद हुए थे, वे सभी ओपीएस के दायरे में आएँगे। सुप्रीम कोर्ट ने अपने आदेश को रिकॉल करने की भी छूट भी सरकार को दे दी है। मतलब अगर कहीं पर कोई गलती रह गई है तो सरकार उसमें सुधार कर सकती है। मामले की प्रक्रिया, इस मामले की जो प्रक्रिया वो चलती रहेगी, जबकि दूसरे केस में अगस्त तक जवाब फाइनली करने होंगे। तो इस तरह की आपकी ओपीएस को लेकर अपडेट होने वाली है। तो एनपीएस अगर बात करें तो एनपीएस के संशोधन को लेकर कमेटी बनाई थी, वो कमेटी ने अभी तक सरकार को रिपोर्ट नहीं सौंपी है एनपीएस रिव्यू की, आखिर एनपीएस में बदलाव होगा या फिर नहीं। लेकिन बात करें जो सीएपीएफ के 11 लाख जवान है उनको ओपीएस की बहाली को लेकर सरकार ने बहुत बड़ा फैसला किया है, उनको अब ओपीएस मिलेगी। बाकी को जो कर्मचारी है, केंद्रीय कर्मचारी, उनको इंतजार करना होगा, ऐसी जानकारी मिली है। तो सरकार अब क्या नया फैसला करेगी बाकी कर्मचारी उनके लिए, तो फिलहाल इसकी कोई आधिकारिक घोषणा नहीं है, सिर्फ इतना ही कंफर्म अभी फैसला जारी हुआ है। जो कि ग्यारह लाख कर्मचारी है, अगर बात करें जो जवान है यानी कि जो अर्धसैनिक बल है उनको ही ओपीएस का फायदा मिलेगा, बाकी उनको अब इंतजार करना पड़ेगा। तो इस तरह की आज दिन भर की आपके लिए ओपीएस, ईपीएस और एनपीएस से जुड़ी ताज़ा अपडेट होने वाली है। ऐसी और भी नई ताज़ा अपडेट आप पाना चाहते हैं तो चैनल को अभी तक आपने सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब कर बेल आइकन को भी ऑल पर प्रेस कर दे, ताकि नई वीडियो सबसे पहले आपको देखने को मिलती रहे।